हेलो दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of indian football. तो सबसे पहले शुरुआत तो करनी चाहिए isl के कल खेले गए ओपनिंग मैच से, बट जिस तरह से अनवर अली सागा में कल इवेंट्स अनफोल्ड हुए और जिस तरह से हाईकोर्ट ने अपना जजमेंट दिया जिन्होंने सबको सरप्राइज कर दिया, तो उसके चलते जो सारा लाइमलाइट है वो उस इवेंट के ऊपर चला गया। एंड जो बातें आपकी isl ओपनिंग ओपनिंग मैच की होनी चाहिए थी वो सारा डिस्कशन शिफ्ट हो गया अनवर अली ट्रांसफर सागा के बारे में। तो हम भी उसी से शुरुआत करते हैं। तो कल दिल्ली हाईकोर्ट में हम सबको पता है कि हियरिंग्स थी, तो वहाँ पे उन्होंने जो AIFF PSC ने अभी तक की जितनी भी हियरिंग्स की, जितने भी इंटरमीडिएट ऑर्डर्स दिए थे, फाइनल वर्डिक्ट दिया था, उन सबको उन्होंने नल एंड वॉइड घोषित कर दिया है। एंड उन्होंने बोला है AIFF PSC को कि आप फिर से री हियरिंग कीजिए जो कि आज होने वाली है, एंड आप उसके बाद अपना प्रॉपर डिसीजन दीजिए, उसके ग्राउंड्स भी दीजिए, क्योंकि जो अभी तक का डिसीजन पीएससी ने दिया था उसमें उन्होंने अभी तक ग्राउंड्स लिखे नहीं थे, वो लिख रहे थे। And as per the AIFF constitution, as per the FIFA law, यहाँ पे जब आप डिसीजन देते हो तो उसके नेक्स्ट टेन डेज में आपको ग्राउंड्स देने होते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली जो एआईएफएफ की ओर से लॉयर था वो दिल्ली हाईकोर्ट को ये कन्विंस नहीं कर पाया, क्योंकि हाईकोर्ट को तो पता नहीं है कि भाई फीफा के रूल क्या है, फीफा के किस तरह से यहाँ पे स्पोर्टिंग रूल चलते हैं, एआईएफएफ के क्या चलते हैं, और जो आपने वर्डिक्ट दिया है उसके ग्राउंड्स देने में कितना टाइम लगता है। बट अनफॉर्चुनेटली वो जो एआईएफएफ की ओर से लॉयर था वो कन्विंस नहीं कर पाया, एंड that's why यहाँ पे जो ये पूरा हियरिंग से उसको नल एंड वॉइड घोषित कर दिया। और क्योंकि वो नल एंड वॉइड घोषित हुआ आपका फाइनल डिसीजन, तो फिर जो इंटरमीडिएट ऑर्डर दिया था कि जिसमें अनवर अली को एक शॉर्ट टर्म टाइम के लिए एनओसी दिया गया था to register for East Bengal, वो भी नल एंड वॉइड हो गया। तो जो East Bengal, Delhi FC and Anwar Ali का जो मेन एम था या फिर मेन पर्पस था कि हम दिल्ली हाईकोर्ट में क्यों जा रहे हैं, कि ताकि एक इंटरिम स्टे लेके आए एंड जब तक अपील कमेटी का कोई डिसीजन ना आए तब तक हम यहाँ से अगर हमें स्टे मिल जाता है तो तब तक अनवर अली खेल सकता है। बट उनको ये पता नहीं था कि भाई इस तरह का कोई डिसीजन आएगा कि जहाँ पे पूरा हियरिंग से नल एंड वॉइड हो गया। तो अभी एट द मोमेंट तो अनवर अली ना तो ईस्ट बंगाल का प्लेयर है ना तो मोहन बगान का प्लेयर है। एट द मोमेंट आप बोल सकते हैं कि वो दिल्ली एफसी के साथ है। एंड अगर मान लीजिए कि यहाँ पे कोई भी ऑर्डर पीएससी की ओर से या फिर डिसीजन आता है तो भाई अभी तो ट्रांसफर विंडो आपका क्लोज हो चुका है, तो अब आप कैसे यहाँ पे रजिस्टर करोगे अनवर अली को? क्या कोई स्पेशल यहाँ पे विंडो दिया जाएगा कि हाँ भाई इस प्लेयर को यहाँ पे आप रजिस्टर कीजिए? सो ये सारे यहाँ पे कॉम्प्लिकेशंस है। उसके ऊपर जो सबसे बड़ा डर है वो है फीफा का, क्योंकि जो दिल्ली हाईकोर्ट ने ऑर्डर दिया है वो यहाँ पे फीफा की नज़रों में थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस है कि नहीं वो देखना इंटरेस्टिंग है। कुछ लोग बोल रहे हैं नहीं है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि है, क्योंकि आप देखिए कि एआईएफएफ में एक जो स्ट्रक्चर बॉडी है उन्होंने जो डिसीजन दिया था आपने उनको फिर से री हियरिंग के लिए बोला है एंड उसको यहाँ पे अगर फीफा थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस मानता है then India के ऊपर बैन आ सकता है। So there are a lot of complication, lot of means communication भी यहाँ पे काफ़ी पार्टीज की ओर से फैलाया गया, काफ़ी लोगों ने फैलाया कि भाई ये स्टे ऑर्डर मिल गया है, जबकि बिल्कुल ये स्टे ऑर्डर है ही नहीं। इसमें स्टे ऑर्डर का मतलब क्या होता है कि जो पीएससी ने डिसीजन दिया वो यहाँ पे एट द मोमेंट यहाँ पे क्या बोलते हैं कि अप्लाई नहीं होगा, जबकि ये तो सारा डिसीजन ही उन्होंने क्वेश्चन कर दिया है।
तो ऐसी मिस इन्फॉर्मेशन भी काफ़ी लोगों से फैलाई गई, काफ़ी लोगों ने ये भी फैलाया कि भाई ईस्ट बंगाल के लिए अनवर अली खेलेगा, but at the end of the day वो सारे लोग झूठे ठहरे। तो I I genuinely request all the indian football fans and जो भी इस मैटर को फॉलो कर रहा है कि wait and watch and be patience. यहाँ पे जो ट्रस्टेड सोर्सेज से ज़्यादा आप अब देखिए ऑफिशियल जब तक सारी चीज़ें नहीं होती तब तक उसके ऊपर बिलीव नहीं करना चाहिए। सो लेट्स सी फीफा क्या अप्रोच रखता है, आज जो A F F P S C की हेयरिंग है उसमें क्या किया जाता है। तो there are a lot of things can happen and इसमें जो सबसे बड़ा लॉस है वो ऑब्वियसली अनवर अली का है। ईस्ट बंगाल तो चलो भाई कुछ बैन लग जाएगा, कुछ पैसे दे देगा, छूट जाएगा। दिल्ली एफसी का भी सेम सिनारियो है, मोहन बगान को भी कंपनसेशन मिल जाएगा, बट अनवर अली का जो फ्यूचर है वो एट द मोमेंट jeopardy पे है। I think that is the most you can say कि disappointing part for Anwar Ali कि जिस तरह के उन्होंने एडवाइज़र या फिर जिस तरह की उन्होंने डिसीजन मेकिंग की है उसके चलते उन्होंने अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने वाली बात है। So let's see how he is going to play for any club in next couple of month, वो देखना भी इंटरेस्टिंग होगा। लेट मी नो गाइस आपके क्या ओपिनियन है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। नेक्स्ट अब बात करते हैं फाइनली isl ओपनिंग मैच के बारे में। तो मुंबई सिटी वर्सेस मोहन बगान का इंटरेस्टिंग मैच कल हमें देखने को मिला एंड क्राउड भी अच्छा आया था, इंटरेस्टिंग मैच रहा। फर्स्ट हाफ में मोहन बगान ने टू नील की लीड ले ली, जबकि फर्स्ट हाफ में भाई मुंबई सिटी ने बेटर खेला। ओवरऑल अगर आप देखें तो Mumbai City were the better team, but definitely intensity wise या फिर उस तरह से गेम देखें तो अभी उस तरह से नहीं देखने को मिला जिस तरह से हमें लास्ट सीजन जो दोनों टीमें जब isl शील्ड के फाइनल वो लास्ट ग्रुप स्टेज वाला मैच था या फिर आपका जो कप का मैच था, क्योंकि दोनों ही टीमें अभी प्री सीजन करके आ रही है, पहला मैच है तो थोड़ा सा वो रस्टीनेस आपको देखने को मिलेगा। बट कुछ डेफिनेटली इंटरेस्टिंग प्लेयर प्लेयरों इंडियन प्लेयरों ने परफॉर्मेंस दी, जिसमें अगर मुंबई सिटी की ओर से बात करें तो P N Noufal, I think he has been absolutely brilliant. पहला अपना isl का मैच खेल रहे थे एंड जिस तरह से उनका सेकंड गोल में कॉन्ट्रीब्यूशन था एंड जिस तरह की उसकी डिसीजन मेकिंग है, लुक्स एब्सोल्युटली ब्रिलियंट। देन आप क्रोमा का गोल देख लीजिए, that was a brilliant placement from Thierry Kroma and Syrian defender is looking in a great form. उसके अलावा अगर आप राइट साइड पे वालपुया की परफॉर्मेंस देखें फॉर मुंबई सिटी एफसी तो दैट्स अ गुड साइन। दूसरी साइड अगर आप मोहन बगान की बात करें तो उनके लिए भी डिफेंस इज़ दी एरिया की जहाँ पे सबसे बड़े कंसर्न है एंड uh, वही चीज़ होसे मोलिनिया ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोली कि चार मैचेस में नौ गोल हमने कंसिडर किया है and that is the you can say कि सम डेंजर साइन कि जहाँ पे हमें उसके ऊपर काम करना पड़ेगा डिफेंस के ऊपर। ओवरऑल उन्होंने बोला कि हमने ठीक ठाक खेला, हमने कुछ गलतियाँ की जिसका फ़ायदा मुंबई सिटी ने उठाया। मुंबई सिटी के लिए जो जॉन तोराल है उसको फर्स्ट हाफ में सब्सटीट्यूशन कर दिया गया था due to that you can say कि little bit stiffness in his legs, तो प्रिकॉशनरी मेजर के तौर पे यहाँ पे वो डिसीजन लिया गया था, ऐसा पीटर केटकी ने बोला है। सो लेट होप सो उसको कोई सीरियस इंजरी ना हो, but overall you can say कि decent game and two two is the result. Uh, Mumbai City would be definitely disappointed. They might win the uh, ये गेम को जीत चुके होते हैं, जबकि दूसरी साइड आपके जो मोहन बगान है उनको लॉट ऑफ द एरियाज है कि जहाँ पे उनको सोल्यूशन अभी भी ढूँढने हैं। So let's see how Jose Mourinho is going to find the solution, because next match is in the S C L two against F C Revstan. So let's see किस तरह से आगे दोनों टीमों की जर्नी रहती है। उसके बाद बात करते हैं आज के डबल हेडर्स के बारे में। तो पहला मैच है Odisha FC versus Chennaiyin FC and that is going to be a interesting match because Owen Coyle and Sergio Lobera both are experience manager in the ISL. यहाँ पे अगर हम सर्जियो लोबेरा की बात करें तो उन्होंने बोला कि हमारे पास अच्छी बैलेंस स्क्वाड है एंड एक कंटिन्यूटी बनी है स्क्वाड की, काफ़ी सारे प्लेयर जो लास्ट सीजन थे वही इस सीज़न भी है, तो हमारे जो गेम प्लान टैक्टिक्स है उनको अंडरस्टैंड करने में उनको आई थिंक आसानी होगी। एक चीज़ और उन्होंने बोली कि बाकी क्लब जैसे मोहन बगान, ईस्ट बंगाल, बेंगलुरु एफसी और उन सब ने जिस तरह से स्पेंड किया है उस तरह से हमारे पास उतना लग्जरी बजट नहीं है कि हम उस तरह से प्लेयरों के ऊपर स्पेंड कर पाएँ। सो मेरा जो रोल है, मेरे को समझना पड़ेगा कि भाई मेरे क्लब की ओर से क्या बजट है एंड उसके अकॉर्डिंग मेरे को अपनी टीम बिल्ड करनी पड़ेगी। ह्यूगो बुमो उन्होंने बोला इज़ अ बिग एडिशन, वो one of the best attacking midfielder है isl के, so that's the good thing. But मेरा जो ये भी रहेगा कि यहाँ पे जो इंडियन प्लेयर है उसको डेवलप करना, क्योंकि उन्होंने बोला कि हमारी स्क्वाड में सात अंडर ट्वेंटी टू के प्लेयर है, जो कि आई डोंट थिंक सो कि बाकी किसी और स्क्वाड में इतने ज़्यादा है, ऐसा उन्होंने बोला। एंड uh, जैसे लास्ट सीजन हमने देखा कि एम ए रानावाड़े एंड पुतिया को उन्होंने यहाँ पे परफॉर्मेंस दिलवाई और नेशनल टीम में कॉलअप दिया, तो उसी तरह से उन्होंने बोला कि इस सीजन भी मेरा वही काम रहेगा। रहीम अली के बारे में बोला कि नो डाउट हमारे जो फ्रंट टू के जो स्ट्राइकर है Diego Mauricio and Roy Krishna, that will be the first choice striker, but we will definitely give opportunity to Rahim Ali also. So let's see किस तरह से कलिंगा स्टेडियम में ओडिशा एफसी का इस सीजन का कैंपेन स्टार्ट होता है। दूसरी साइड ओएन कोयल के लिए भी ये एक्साइटिंग सीजन हो सकता है, जिस तरह से उन्होंने स्क्वाड को स्ट्रेंथनिंग किया है, जिस तरह की साइनिंग की है फॉरेन प्लेयरों की, इंडियन प्लेयरों की, कुछ एक्साइटिंग टैलेंट्स वो लेके आए, किया नसीरी नाम थे आपके गुरकीरत सिंह और उन सब की साइनिंग, एंड ऊपर से फॉरेन साइनिंग में भी Lucas Brambilla, Elsinho, Jordan, Wilmar Jordan and Chima Chukwu. तो आई थिंक एक एक्साइटिंग बैटल वहाँ पे भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। My prediction for this match is I am going with the uh, again two two draw, Odisha FC versus Chennaiyin FC. I am going with the two two draw. Let me know guys आपका क्या prediction है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। दूसरा मैच है रात को, वो है B F C versus East Bengal. वो भी एक एक्साइटिंग मैच होगा अगेन, क्योंकि यहाँ पे Carles Cuadrat playing against his former club, जबकि जरार जरगोजा यहाँ पे उस टाइम पे कार्लेस कुदरात के असिस्टेंट कोच थे, तो वो एक इंटरेस्टिंग बैटल हमें देखने को मिलेगा। एंड आई थिंक दोनों टीमों ने इस ट्रांसफर विंडो में काफ़ी ज़्यादा स्पेंड भी किया है uh, अपनी स्कोर को स्ट्रेंथन करने के लिए, चाहे वो इंडियन प्लेयर्स हो चाहे वो फॉरेन प्लेयर्स हो। तो वहाँ पे भी एक कांटे की टक्कर हमें देखने को मिलेगी। लेट्स सी कांतीरवा स्टेडियम में कितने लोग यहाँ पे देखने को आते हैं, वीकेंड है, so I think B F C will expect कि भाई फैंस का सपोर्ट भी उस तरह से उनको देखने को मिले। एंड दोनों ही टीमों का इस सीजन का कैंपेन किस तरह से स्टार्ट होता है, that will be really really interesting to see. In that match I am going with the You can say कि one one draw. That's my prediction for B F C versus East Bengal. Let me know guys आपका क्या प्रेडिक्शन है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। नेक्स्ट उसके बाद बात करते हैं एफसी गोवा के बारे में। तो इंडियन नेशनल टीम के head coach and FC Goa के जो हेड कोच है मनोलो मार्केस, उन्होंने कल एफसी गोवा का मीडिया डे पे बोला कि no doubt I am coming from you can say कि tough loss against Syria, but हमारा फोकस ट्रेनिंग के ऊपर है। उसके अलावा एफसी गोवा के लिए थोड़ा सा कंसर्निंग न्यूज़ ये है कि पांच प्लेयर उनके फर्स्ट फिक्सर जो उनका है उसमें अवेलेबल नहीं रहेंगे, जिसमें संदेश झिंगान, इकार गुरुस्केना एंड लारा शर्मा ये इंजरी से रिकवरी कर रहे हैं। मोहम्मद यासिर इंजर्ड है एंड वो नेक्स्ट मंथ यहाँ पे आ पाएंगे, जबकि एलन साजी जो कि रिलायंस यंग चैम्प से वो यंग स्ट्राइकर लेके आए हैं, प्रॉमिसिंग स्ट्राइकर, वो यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली उनको सीरियस इंजरी हो चुका है and he will miss whole season. So that's the big blow for FC Goa and for Alen Saji also कि पहला अपना isl का सीजन था कि जहाँ पे वो एक मार्क छोड़ छोड़ सकते थे और अच्छा उनका यहाँ पे क्या बोलती कि रिलायंस यंग चैम्प के लिए परफॉर्मेंस रहा है, बट अनफॉर्चुनेटली वो इंजर्ड हो चुके हैं। So that's the one of the talent जो कि इस सीजन आपको नहीं खेल पाएंगे। मैं काफ़ी एक्साइटेड था एलन साजी को देखने के लिए, बट अनफॉर्चुनेटली वो यहाँ पे अवेलेबल नहीं रहेगा। जबकि दूसरी साइड मनोलो मार्केस ने ये बोला कि isl में और भी ज़्यादा टीमें होनी चाहिए to make it more competitive. तो ये सारी चीज़ें उन्होंने मीडिया डे पे बोली हैं। नेक्स्ट बात करते हैं केरला ब्लास्टर के बारे में। तो क्लब ने ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया है कि फिफ्टींथ ऑफ सितंबर को जो मैच है अगेंस्ट दी पंजाब एफसी, उसमें भाई स्टेडियम में सिर्फ फिफ्टी परसेंट कैपेसिटी अलाउ की जाएगी, क्योंकि उस दिन केरला में ओनम का फेस्टिवल है जो कि one of the big festival है, केरला में सेलिब्रेट किया जाता है। तो उसके चलते जो सारी चीज़ें आपकी ऑपरेशन के रिगार्डिंग जो सारे मैनेजमेंट है वो उस तरह से हैंडल नहीं हो पाएंगे। एंड क्योंकि लोगों लोग भी यहाँ पे इतना बड़ा फेस्टिवल है तो फैमिली एंड फ्रेंड के साथ सेलिब्रेट करते हैं, एंड टाइमिंग भी ऐसा है कि आप, आप उस टाइम पे यहाँ पे नहीं कर सकते, तो दैट्स वाई फिफ्टी परसेंट कैपेसिटी के साथ उस, उस मैच में जो क्राउड है उसको अलाउ किया जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं भाई AIFF प्रेसिडेंट Kalyan Chaubey के बारे में। थोड़ी सी सीरियस न्यूज़ आ रही है। आ, कल उनको Kalyan Chaubey को किसी ने life threatening call किया है, ऐसी खबर आ रही है। एंड एआईएफएफ ने इसके रिगार्डिंग दिल्ली पुलिस में कंप्लेंट भी, एफआईआर भी दर्ज कर दी है। एआईएफएफ की ऑफिस में कॉल आया था एंड उन्होंने यहाँ पे जो है थ्रेटनिंग चीज़ें Kalyan Chaubey को बोली है। No doubt Kalyan Chaubey call पे नहीं थे, एआईएफएफ के कोई ऑफिशियल्स थे जिनको बोला गया है कि प्रेसिडेंट जिस तरह के डिसीजन ले रहे हैं और उनका घर का हमको कोलकाता में पता है, ये सारी चीज़ें बोली गई है। एंड यहाँ पे उनको एक लाइफ थ्रेटनिंग मैसेज भी भेजा गया है। सो अब दिल्ली पुलिस यहाँ पे इसके रिगार्डिंग इन्वेस्टिगेशन करेगी, but that is the unfortunate thing. आपके ओपिनियन डिफरेंस हो सकते हैं, बट that doesn't mean कि आप इस तरह की चीज़ें करें। बट let's see आगे किस तरह से वहाँ पे होता है। दूसरी साइड जो हमारे इंडिया के लेजेंडरी प्लेयर है Bhaichung Bhutia, उन्होंने कल बोला है कि uh, पूरा जो फेडरेशन है उसका ओवरऑल होना चाहिए। India is going down in football and fresh election होने चाहिए, ये उन्होंने डिमांड की है। हमको पता है कि उन, उन्होंने क्यों ये डिमांड की है, बट सुप्रीम कोर्ट में जब तक कॉन्स्टिट्यूशन एडोप्ट नहीं होता तब तक तो इलेक्शन होने वाले नहीं है। सो उन्होंने भी ये चीज़ रखी है। लास्ट में बात करते हैं एएफसी ने भाई जो वुमेन्स फुटबॉल के नेशनल टीम के कॉम्पिटिशन है उसमें बड़े बदलाव किए हैं जो कि 2026 से इंप्लीमेंट होंगे, जिसमें जो वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन या फिर एशियन कप क्वालिफिकेशन या फिर आपके ओलंपिक क्वालिफिकेशन के लिए जो क्राइटेरिया या फिर प्रोसेस था, फॉर्मेट था, वो कंप्लीटली चेंज कर दिया गया है। Women's under 17 AFC Asian cup या फिर अंडर 20 एशियन कप, उसमें भी चेंजेस किया गए हैं। सो वर्ल्ड कप में जो क्वालिफिकेशन है उसमें 3 राउंड कर दिए गए हैं, जबकि आपके एशियन कप के क्वालिफिकेशन में 2 राउंड का प्रोसेस किया गया है। जबकि ओलंपिक में जो 3 राउंड होते थे उनको हटा के उन्होंने क्या कर दिया है कि एशियन कप में जो भी टॉप 8 टीमें फिनिश करेगी उसको फिर नेक्स्ट तुरंत ही यहाँ पे दो, दो ग्रुप में डिवाइड करके चार चार के यहाँ पे राउंड रॉबिट पे मैचेस खिला के जो भी टॉप करेगा दोनों ग्रुप को, क्योंकि दो ही टीम आपकी ओलंपिक में जाती है, तो उस तरह से उनका फॉर्मेट कर दिया गया है। फिर आपका अंडर 17 एशियन कप अब हर साल होगा, so that's the good thing for women's football. Under 20 Asian cup में भी, क्योंकि अब वुमन आपके FIFA under 20 women's world cup में कोटा बड़े हैं एशिया के, तो वहाँ पे भी 4 कोटा मिलेंगे। तो काफ़ी सारे चेंजेस यहाँ पे उन्होंने किए हैं। इसका डिटेल वीडियो मैं बाद में बना दूंगा ताकि आपको पूरा फॉर्मेट समझ में आ जाए, बट बड़े बदलाव यहाँ पे उन्होंने वुमेन्स कॉम्पिटिशन में भी किए हैं। So that's it from my side guys regarding today's Indian football news. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Keep supporting Indian football, don't forget to like, share and subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।